हेलो फ्रेंड्स, आपका स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल apna ghar advice में। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, वीडियो को शेयर करें। अगर आपको प्लान बनवाना है तो दिए गए नंबर पर ज़रूर कांटेक्ट करें। आप जो ये देख रहे हैं काफ़ी अच्छा, काफ़ी बेहतर, काफ़ी खूबसूरत प्लान है और इसका फ़ोटो फॉर्मेट व्यू दिखा रहे हैं आपको। इसका फ़ोटो फॉर्मेट व्यू है। ये प्लान है हमारे क्लाइंट सहीम अंसारी जी, ये उनका प्लान है। सहीम अंसारी जी महुआ वांटेड गांव है इनका, महुआ वांटेड, और ये आपको देवघर डिस्ट्रिक्ट झारखंड में पड़ता है। देवघर झारखंड के क्लाइंट हैं हमारे, ये उनका प्लान है सहीम अंसारी जी, सहीम रज़ा अंसारी। चलिए उनके प्लान की तरफ देखने में घर काफ़ी खूबसूरत समझ में आ रहा है कि घर में काम किया गया, लो बजट घर है, लाइट का सेक्शन है, सीढ़ी घर को काफ़ी अच्छे से, और सबसे बड़ा चीज़ इस घर में बजट को भी ध्यान रखते हुए बनाया गया है और घर काफ़ी खूबसूरत है। देख रहे हैं सामने बरामदे का लुक काफ़ी अच्छा है। यहाँ पर टोटल ब्रिक वर्क है, ज़्यादा हाई कॉस्ट काम है ही नहीं। चलिए प्लान की तरफ बढ़ते हैं। इसका फोटो फॉर्मेट व्यू है। हमने पहले ही कहा था कि इसको कुछ दो तीन चार पाँच फोटोज़ में कलर कर करके अलग अलग में आपको दिखाया जाएगा। तो ये देखिए, ये आपको अलग अलग कलर पे है, जो कलर आपको सटीक लगे आप उस कलर पे काम करवा सकते हैं। तो मुझे जो पर्सनली सबसे अच्छा कलर लग रहा है यहाँ पे वो एक ही कलर है, ये वाला वाइट और ब्लू का जो मार्किंग है वो। चलिए प्लान की तरफ बढ़ते हैं। आइए अब आपको पहले हम बताएंगे अंदर से प्लान कैसा, उसके बाद बाहर का एलिवेशन डिस्कस करेंगे, टोटल चीज़ें कि बाहर में क्या किस तरह से लिया गया है, क्या साइज है एलिवेशन में, किस किस मटेरियल का यूज़ किया गया, टोटल चीज़ें। चलिए पहले प्लान के अंदर में चलते हैं। प्लान के अंदर यानी घर के अंदर हम लोग आते हैं। तो ये लीजिए घर के अंदर आ चुके हैं। आपको इसमें कुछ एलिवेशन भी डिस्कस कर देंगे हल्का फुल्का। सामने में आते हैं तो सामने में देखते हैं बरामदा। बरामदा यानी दरवाज़ा। दरवाज़ा यहाँ पर देख रहे हैं, यहाँ से यहाँ तक 9 फीट 4 इंच का है और यहाँ से यहाँ तक यानी इस कॉलम के अंदर तक ये 12 फीट का है। कोई दिक्कत नहीं, काफ़ी क्लियर है ये बरामदा, देखने में काफ़ी अच्छा लुक है। फिर हम लोग यहाँ पर आप गेट देख रहे हैं, ये मेन एंट्रेंस गेट है। ये गेट चार साढ़े चार फीट आप रख सकते हैं। यहाँ पर हमने 4 फीट पकड़ा है। उसके बाद गेट से कितना दूरी बनाकर आपको विंडो देना है ये देख लीजिए। यहाँ पर जो मैंने दिया है 1 फीट की दूरी बनाकर विंडो दिया है। विंडो का जो साइज़ है यहाँ से लेकर यहाँ तक, ये आपका इस विंडो का वो साढ़े चार फीट है। यहाँ से विंडो ओपन करना 3 फीट की हाइट पर, जो सील लेवल कहलाता है, सील लेवल विंडो का 3 फीट है। उसके बाद वुडन विंडो है। यहाँ पर जो आप काम देख रहे हैं ये टाइल्स का काम होता है, या ब्रिक वर्क टाइप टाइल्स से ज़्यादा यूज़ नहीं करना है। कॉर्नर जो बचेगा 1 फीट 10 इंच का, वहीं तक ही ये टाइल्स का यूज़ करना है। 1 फीट 10 इंच इस तरफ, 1 फीट 10 इंच इस तरफ। चलिए प्लान के अगले फेस में बढ़ते हैं। यहाँ पर जो डिज़ाइन देख रहे हैं इसको हम क्लियर करेंगे, क्योंकि यहाँ पर कॉन्सेप्ट ज़्यादा क्लियर, क्योंकि दोनों तरफ बाथरूम है। इसको यूज़ कैसे करना वो बताएंगे। सामने में यहाँ पर कॉलम देख रहे हैं, ये कॉलम का जो साइज़ है ये 10 बाई 10 का कॉलम है, 10 इंच बाई 10 इंच का, वो आगे एलिवेशन में और क्लियर है। चलिए प्लान के अंदर चलते हैं। प्लान के अंदर जाते हैं यानी हम लोग घर में रुक करेंगे तो पहले गेट खोलते हैं। चलिए गेट हमने खोल दिया, घर के अंदर पहुँचे। घर के अंदर जैसे आते हैं तो यहाँ पर देखते हैं कि ये जो आप देख रहे हैं ये एरिया, ये इस प्लान का लिविंग हॉल एरिया है और ये लिविंग हॉल का साइज़ क्या वो हम आपको क्लियर करते हैं। यहाँ से लेकर यहाँ तक 12 फीट है, जो आप यहाँ देख रहे हैं ये 12 फीट का लिविंग है यहाँ से यहाँ तक। और लेंथ अच्छा साइज़ है, लेंथ यहाँ तक जो क्लियर साइज़ है वो आपको 21 फीट 5 इंच का है, यानी कि क्लियर जो लेंथ का साइज़ है वो 21 फीट 5 इंच है यहाँ से लेकर यहाँ तक। उसका अंदर का भी हल्का इंटीरियर हमने किया कि आप इस तरह का कर सकते हैं अगर आपको अच्छा लगे तो। यहाँ पर आपको दो से तीन इंच प्लास्टर को ऑफसेट बनाना है, इससे जहाँ जहाँ बॉर्डर है प्लास्टर बना के आप अपने हिसाब का भी कलर इसमें चेंज कर सकते हैं। देखने में काफ़ी अच्छा लग रहा है। लिविंग हॉल से स्टेयर उठती हुई सीधे जा रही है, ये स्टेयर है जो लिविंग हॉल से जा रही है। स्टेयर यहाँ से यहाँ तक तीन फीट है, चीज़ें क्लियर रखें दिमाग में। यहाँ से यहाँ तक ये छः फीट है। इसका जो लैंडिंग हाइट सेट किया गया वो चीज़ हम आपको दिखा दे रहे हैं, देख लीजिए। बाद में आपको किसी तरह का दिक्कत ना होगी, सीढ़ी आपकी अरेंज नहीं हो पा रही है। ये देखिए, इसका जो पहला जाएगा वो चार फीट हाइट पर बनेगा और टोटल जो इसकी हाइट है, यानी कि ये जो सीढ़ी का राइजर कहलाता है ये छः इंच है और ट्रेड आपका नौ इंच है। छः और नौ में बना हुआ ट्रेड है। आप सीधे यहाँ पर आते हैं, फिर इसे छः नौ छः नौ करते हुए आप सीधे यहाँ पर सात फीट यहीं पर आ जाता है और सीधे आप छत की तरफ जाते हैं, किसी तरह की दिक्कत आपको नहीं होगी। चलिए अगली तरफ चलते हैं। अगली तरफ यानी इस बेडरूम में, इस बेडरूम का हम आपको साइज़ बताते हैं क्या है। बारह इंटू बारह का बेडरूम है, ज़्यादा लंबा टाइम नहीं लेंगे नहीं तो वीडियो लंबी हो जाएगी। पाँच बाई पाँच की विंडो खोलना है, ये विंडो ये विंडो दोनों पाँच के बारह। इस बेडरूम की तरफ आते हैं, ये भी बेडरूम बारह इंटू बारह का अच्छा बड़ा साइज़ बेडरूम का बारह इंटू बारह। और आते हैं साइड में पैसेज तीन फीट का बनाया गया, पैसेज तीन फीट का। उसके बाद हम लोग आते हैं यहाँ से सीधे अंदर, अंदर आते हैं किचन में, जो किचन का साइज़ यहाँ से यहाँ तक आठ फीट छः इंच है और यहाँ से यहाँ तक बारह फीट है। यहाँ पर फ्रीज रख सकते हैं आराम से, आपको यहाँ पर किचन गैस स्टोव रख सकते हैं, इसमें किसी तरह की दिक्कत आपको नहीं होगी। अच्छा साइज़ है किचन का, देखने में भी काफ़ी खूबसूरत लग रहा है। फिर हम लोग आते हैं इस पैसेज से, एक रास्ता जाता है बाहर की तरफ। देखिए इस पैसेज से एक रास्ता आपको सीधे ले जाता है दूसरे प्लॉट की तरफ, यानी आप घर से बाहर निकलने का सेकेंडरी एग्जिट भी काफ़ी अच्छा डिज़ाइन करके बनाया गया है। ये आप इधर आ जाते हैं। फिर आपका एक बेडरूम मान लीजिए आप गेस्ट रूम में भी यूज़ कर सकते हैं, यहाँ पर एक गेट यूज़ कर सकते हैं या यहाँ पर गेट यूज़ कर, यहाँ पर गेट यूज़ कर सकते हैं। हल्का चेन वाला गेट डाल के आप यहाँ यूज़, गेस्ट को आप यहाँ से लेकर सीधे आए, उनको अटैच बाथरूम भी मिला। चलिए गेस्ट रूम का साइज़ बता देते हैं। गेस्ट रूम यहाँ पर बारह इंटू बारह का है, अटैच बाथरूम है। अटैच बाथरूम जो यहाँ पर आप देख रहे हैं ये आपको पाँच फीट सात इंच है और यहाँ से यहाँ तक आपका छः फीट आठ इंच है, यानी यहाँ से लेकर यहाँ तक छः फीट आठ इंच है। कॉमन बाथरूम का जो रास्ता है वो सीढ़ी के नीचे से, लेकिन सीढ़ी काफ़ी अलग उसी तरफ ख़त्म हो जाती है, तो आप सीढ़ी के नीचे सात फीट हाइट पर है। यहाँ आप अंदर जाते हैं तो अंदर जाने का तो हम लोग आते हैं यहाँ पर कॉमन बाथरूम में, कॉमन बाथरूम यहाँ से यहाँ तक जो आप देख रहे हैं ये छः फीट का है और ये भी छः फीट आठ इंच का है। इसमें आपको देखिए विंडो नहीं, इसको डिज़ाइन आएगी एलिवेशन अच्छा बनाने के लिए यहाँ पर दिया गया। आप इसे चाहें तो और हाइट देकर इसे और हाइट रखना चाहते हैं तो आप इसे और हाइट रख सकते हैं, लेकिन विंडो का डिज़ाइन यहाँ पर पकड़े, विंडो का ही डिज़ाइन रखें क्योंकि देखने में ये अच्छा दिख रहा है। चलिए आगे चलते हैं। आगे आने पर क्लियर है आपको, आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने का मतलब कि आप टोटल चीज़ क्लियर हो जाए। अब आपका एलिवेशन बच रहा है। एक चीज़ और, आउटर जितनी वाल है टोटल वाल आपको इसमें दस इंच की है बाहर से बाहर, अंदर जितनी वाल है आपको पाँच इंच की है। एक ये वाल पाँच इंच की दिख रही है जो देखने में ही समझ में आ जाएगी, पाँच दस पाँच दस वाल का यूज़ किया गया। चलिए आपको एलिवेशन बताते हैं कि एलिवेशन व्यू किस तरह से है। चलिए एलिवेशन की तरफ बढ़ते हैं। ये इसका आइए एलिवेशन प्लान की तरफ आते हैं। टोटल लंबाई चौड़ाई टोटल चीज़ आपको बताई जाएगी। यहाँ पर आप क्लियर होगा अंदर जाने का रास्ता क्या था। इसका जब फोटो में देखते हैं तो काफ़ी खूबसूरत है। ये एलिवेशन व्यू है, सामने का ये व्यू आप देख रहे हैं, इसको हम क्लियर कर दिए आपको। और यहाँ पर इसका स्लैब क्लियर कर दें। देखिए ये जो इसका स्लैब है, इसका जो स्लैब ढलाएगा यानी कास्ट होगा, ये अलग से कास्ट होगा। ये सात फीट पर भी नहीं है, सात फीट से ज़्यादा हाइट पर इसका छत आपको ढलवाना है। ये आपको आठ फीट पर ही छत ढलवाना है। चार इंच पाँच इंच का आप इसे ढलवा दीजिए, पाँच इंच का ये आठ फीट पर होगा। जब आप इसकी लाइट का काम करवाइएगा तो एक चीज़ ध्यान में रखिए, देखिए लाइट टोटल सेट की हुई है, फ़ैन दिया गया है, लाइट अच्छी लग रही है। यहाँ पर भी देखने में फोटो फॉर्मेट भी में भी लाइट आपको साफ शो हो रही है, तो लाइट आपको इसी तरह से रखनी है। चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे का मतलब कि ये वाला कॉलम जो है ये एक फेस पाँच इंच का है और दूसरा फेस जो इस कॉलम का वो दस इंच है। पाँच इंटू दस इंच का बना हुआ ये कॉलम है, अच्छा लग रहा है देखने में। एक यहाँ पर आपको ऑफसेट निकालना है बीम का और इसी पर ब्रिक वर्क करते हुए आना और यहाँ से जैसे लिंटर नॉर्मली ढलाता है आप ढलाते हुए आ जाइए। जहाँ पर इसका लिंटर का जो छज्जा वो एक फीट ग्यारह इंच, दो फीट भी रख सकते हैं, कोई इशू नहीं है। ये भी एक ग्यारह का थिकनेस पाँच इंची का है ये। चलिए आगे बढ़ते हैं। सील लेवल यहाँ भी तीन फीट है। यहाँ पर कलर अदर भी कर सकते हैं। यहाँ पर टेक्सचर कलर का डिज़ाइन किया गया है, आप अदर भी चाहें तो अदर कलर कर सकते हैं। आगे आते हैं। आगे आने पर जो गेस्ट रूम वाला एरिया, यहाँ पर ये इसका ऑफसेट कटा है, देख लीजिए। यहाँ से ये अंदर घर तीन फीट आठ इंच गया है। जो डिज़ाइन का रिक्वायरमेंट था कि हमको इस तरह का एलिवेशन चाहिए, उनके रिक्वायरमेंट के हिसाब से ये चीज़ अंदर थोड़ा घर का एक फेस गया, यहाँ पर जगह तो कुछ बची है। आते हैं तो यहाँ पर भी आप ब्रिक वर्क का ही डिज़ाइन करें। ब्रिक वर्क को लेना है आपको यहाँ बची हुई जगह में छः छः इंच का लेना है और गैप आपको जो भी बचेगा, यानी यहाँ जो गैप बच रहा है ये आपका तीन छः तीन छः करके लेना है। ब्रिक वर्क है, ब्रिक वर्क को नहीं ब्रिक वर्क जम रहा तो आप प्लास्टर ले लें, एक इंच का भी प्लास्टर आप निकाल सकते हैं, प्लास्टर में डिज़ाइन ले सकते हैं, तो कॉस्ट आपका बच जाएगा। यहाँ पर भी विंडो पाँच फीट का है, सेम उसी तरह ये जो छज्जा का हाइट है यहाँ भी आप दो फीट का रखें, ये भी आपका ब्रिक वर्क पर दो फीट का बना हुआ है। टोटल प्रोजेक्शन छः छः इंच निकला है जो आप देख रहे हैं। ये भी विंडो नॉर्मल है और यहाँ जो आपका सेकेंडरी रास्ता था पीछे में छज्जा आपको दो फीट का निकला है। क्लियर। आगे आते हैं। आगे आने पर सीधे देखते हैं कि अब ये तो सीधे दस फीट पर ये छत ढलाया है, ये वाला जो आप देख रहे हैं दस फीट पर ढलाया, ये सात फीट पर है।
तो सीढ़ी घर है, सीढ़ी घर नागोल, यानी सीढ़ी घर से आप सीधे यहाँ आइएगा और यहाँ से घूम कर आप यहाँ बालकनी में आ सकते हैं। बालकनी में आने का आपका पैसेज क्लियर होगा। ये आपको ब्रिक वर्क का बना हुआ डिज़ाइन है, ब्रिक वर्क का ऑफसेट आपको निकालना है यहाँ से और इस पर कास्ट करके इसको डिज़ाइन बना देना। ये गैप गैप है, ये भी लिंटर ढाल ढाल के बनाया हुआ डिज़ाइन है, काफ़ी बेहतर है। वीडियो ज़्यादा लंबा नहीं करना है। चलिए, ये आपका एलिवेशन था, काफ़ी क्लियर एलिवेशन है, काफ़ी अच्छा घर है, काफ़ी खूबसूरत घर है। वीडियो देखने के लिए शुक्रिया, थैंक यू, धन्यवाद।